नमस्कार and I welcome you to Study Hub. In this video we will discuss the remaining topics of the President of India. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का सेशन। तो हम आज डिस्कस कर लेंगे oath and affirmation by the President of India. तो प्रेसिडेंट की ओथ जो है वो क्या बताती है हमें, ठीक है। इन हिज ओथ प्रेसिडेंट क्या स्वेयर करते हैं, वो फेथफुली अपना ऑफिस जो है वो एग्जीक्यूट करेंगे, अपने जो फंक्शंस हैं, अपनी पावर्स हैं, उनको फेथफुली एग्जीक्यूट करेंगे। To preserve, protect and defend the constitution and the law, to devote himself to the service and wellbeing of the people of India. ठीक है, ये वो स्वेयर करते हैं, ये तीन चीज़ें क्या करते हैं, स्वेयर करते हैं। और इनकी जो ओथ होती है उसको एडमिनिस्टर कौन करता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया क्या करता है, उसको एडमिनिस्टर करता है। ठीक है, ओथ कौन, उनको जो शपथ होती है, जो कसम होती है, वो कौन दिलवाता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इनको कसम दिलवाता है। ठीक है, और अगर chief justice of India absent हो जाए, अगर हमारे chief justice of India absent हो, तो फिर कौन इनको ओथ दिलाएगा, तो फिर दिलाएगा सीनियर मोस्ट जज of the Supreme Court of India. तो इनकी ओथ में, ठीक है, तीन चीज़ें होती हैं, to faithfully execute the office, ठीक है, अपनी पावर्स, अपने फंक्शन को फेथफुली एग्जीक्यूट करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, प्रिजर्व करेंगे और डिफेंड करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ, और डिवोट करेंगे अपने आप को किसके लिए, well being of the people of India and service for the people of India. Term of office of the President of India under article 56। वैसे इनकी जो टर्म ऑफ ऑफिस है वो कितनी रहती है, फाइव ईयर्स की रहती है इनकी टर्म ऑफ ऑफिस। तो अगर इनकी टर्म जो है वो एक्सपायर भी हो जाए और किसी कारणवश, ठीक है, हम इलेक्शन जो है, election commission of India election ना करवा पाए, तो वो जो पुराना जो प्रेसिडेंट होगा, जो पुराने हमारे प्रेसिडेंट होंगे, वही क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। समझ आई बात? अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया किसी कारणवश इलेक्शन ना करवा पाए प्रेसिडेंट के, तो पुराने जो प्रेसिडेंट होते हैं वही क्या करते हैं, आगे कंटिन्यू करते हैं। तो जो प्रेसिडेंट है वो अपना रिजाइन किसको देते हैं, प्रेसिडेंट अपना रिजाइन देते हैं वाइस president of इंडिया को। ठीक है, और वाइस president of इंडिया जो है वो हम, वो अपना रिजाइन किसको देते हैं, वो देते हैं president of इंडिया को। जो वाइस प्रेसिडेंट है वो देते हैं अपना रिजाइन प्रेसिडेंट को, और जो प्रेसिडेंट है वो अपना रिजाइन देते हैं वाइस president of इंडिया। हमारे यहाँ जो प्रेसिडेंट है वो कितनी भी बार इलेक्ट हो सकता है, अनलाइक यूएसए। यूएसए में जो प्रेसिडेंट है वो सिर्फ दो बार ही इलेक्ट हो सकता है, मतलब आठ सालों के लिए। ठीक है, यूएसए में जो प्रेसिडेंट है वो सिर्फ आठ सालों के लिए ही इलेक्ट हो सकता है, मतलब दो कंजिक्यूटिव टर्म्स के लिए ही वो इलेक्ट हो सकता है। दो कंजिक्यूटिव हो या कंजिक्यूटिव ना हो तब भी चलेंगे। ठीक है, मतलब एक बार चार साल आया और उसके साथ चार साल अगली बार भी आ सकता है, लाइक बराक ओबामा। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि एक बार वो, जैसे डोनाल्ड ट्रंप आए थे, एक बार चार साल आगे वो प्रेसिडेंट, उसके बाद बाइडन आ गए, ठीक है, और उसके बाद फिर से ट्रंप आ जाए। ठीक है, तो कंजिक्यूटिव भी हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन टर्म जो है वो दो ही होंगी। एक राष्ट्रपति जो अमेरिका में बनता है वो सिर्फ दो ही बार बन सकता है, दो से ज़्यादा नहीं बन सकता। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है, इंडिया में एन नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो कर सकता है, एन नंबर ऑफ टर्म्स वो बन सकता है।
What are the conditions of the president office? President office की कुछ कंडीशंस रहती हैं, क्या होती हैं? He cannot be the member of Lok Sabha and Rajya Sabha. He has been a member either of the house. अगर वो किसी भी हाउस का मेंबर हुआ तो उसको वो सीट जो है उसी टाइम वेकेंट करनी है, खाली करनी है अपने पहले दिन ऑफिस में पैर रखते हुए, ठीक है। जिस दिन वो अपने पहले दिन अपने ऑफिस में पैर रखेगा, अपने राष्ट्रपति के ऑफिस में पैर रखेगा, उसी दिन अगर वो लोकसभा का या राज्यसभा का कोई मेंबर है तो उसको वो उसी दिन अपनी सीट क्या करनी है, वेकेट करनी है, ठीक है, खाली करनी है। वो कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट जो है होल्ड नहीं कर सकता, उसको राष्ट्रपति भवन दिया जाएगा और उसको उसकी कोई भी पेमेंट नहीं करनी है। अलाउंसेस जो हैं, उसके प्रिविलेजेस जो हैं वो उसको गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाएंगे, जो डिमिनिश नहीं हो सकते उसकी टर्म ऑफ ऑफिस के दौरान, ठीक है। उसको इम्यूनिटी है, उसके खिलाफ कोई भी सिविल प्रोसीडिंग और क्रिमिनल प्रोसीडिंग जो है वो नहीं हो सकती। अरेस्ट, इम्प्रिजनमेंट से उसको इम्यूनिटी है, वो उसके खिलाफ नहीं हो सकती, लेकिन सिर्फ सिविल प्रोसीडिंग जो है उसके खिलाफ चल सकती है। क्रिमिनल प्रोसीडिंग तो बिल्कुल भी नहीं चल सकती, लेकिन सिर्फ सिविल प्रोसीडिंग चल सकती हैं, वो भी उसने जो पर्सनल एक्ट किया है उसके लिए। और सिविल प्रोसीडिंग चलाने के लिए उसको हमें दो मंथ पहले का प्रेयर नोटिस जो है वो देना पड़ेगा। मतलब जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स है वो तो आप प्रेसिडेंट के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं चला सकते। अगर जो सिविल प्रोसीडिंग्स है वो भी उसने पर्सनल कोई एक्ट किए हैं, ठीक है, उसके लिए आप चला सकते हो, लेकिन प्रेयर आपको दो मिनट, दो मंथ्स का जो है नोटिस उनको देना पड़ेगा। Immunities to the president of India, president के ऑफिस को कोई इम्यूनिटीज़ होती हैं, ठीक है, president of india को कुछ इम्यूनिटीज़ होती हैं। According to article 361 clause 1, president is not answerable to any court of law. Article 361 clause 2, कोई भी उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग जो है नहीं चला सकता, कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग जो है प्रेसिडेंट और गवर्नर के खिलाफ नहीं चलेंगी। हाँ, सिविल प्रोसीडिंग्स आप चला सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको दो मंथ्स पहले का प्रीवियस नोटिस जो है वो प्रेसिडेंट को देना पड़ेगा, प्रेसिडेंट और गवर्नर को देना पड़ेगा। No proceeding for the arrest और इम्प्रिजनमेंट, इसकी कोई भी प्रोसीडिंग जो है ना अरेस्ट हो पाएगा ना इम्प्रिजनमेंट हो पाएगा प्रेसिडेंट और गवर्नर का। अरे भाई प्रेसिडेंट हैं हमारे, ठीक है, जो सुप्रीम कमांडर हैं आर्म्ड फोर्सेस के, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हैं, उनका अरेस्ट और इम्प्रिजनमेंट कैसे कर सकते हो आप, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है ये, आप उनका इम्प्रिजनमेंट और अरेस्ट अच्छा भी नहीं लगता, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चीज़ें जो लिखी हैं विजडम के साथ लिखी हैं, समझदारी के साथ लिखी हैं, तो ये सब चीज़ें जो है उनके खिलाफ नहीं हो सकती। ये इम्यूनिटीज़ जो है आर्टिकल 361 के अंदर उनको प्रोवाइड की गई है। कुछ कंडीशंस हैं इनके ऑफिस की, क्या है? Vacancy by the expiration of the term, ठीक है, जैसे ही इनका जो टर्म है पाँच साल टर्म जो है वो एक्सपायर होता है, उसके साथ साथ आपको क्या करना है, जैसे साढ़े चार साल हो गए, ठीक है, साढ़े चार साल हो चुके हैं, छः महीने बचे हैं, तो आपको क्या करना है, प्रेसिडेंट की जो इलेक्शंस है वो कंडक्ट करवानी है, ठीक है। छः महीने मतलब छः महीने पहले इन आपको प्रेसिडेंट की इलेक्शन जो है वो कंडक्ट करानी है पाँच साल खत्म होने से पहले पहले।
और अगर वैकेंसी जो है वो रेजिग्नेशन से, रिमूवल से, डेथ से जो है वो वो वैकेंसी क्रिएट होती है, तो आपको उसी टाइम जिस दिन वो वैकेंसी क्रिएट होगी आपको उसी दिन क्या करना है, प्रेसिडेंट की इलेक्शन के लिए आपको क्या करना है, प्रेसिडेंट की इलेक्शन के लिए जाना है। लेकिन तब से जब तक इलेक्शन होती है, जब तक नया प्रेसिडेंट आता है, तब तक हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट उस ऑफिस को संभालेंगे जब तक न्यू प्रेसिडेंट नहीं आ जाता। और जो न्यू प्रेसिडेंट होगा वो ऐसा नहीं है कि जो बचा हुआ टर्म होगा पुराने प्रेसिडेंट का वो पूरे करेगा, वो नेक्स्ट पूरे फाइव इयर्स के लिए आएगा। जो न्यू प्रेसिडेंट होगा वो नेक्स्ट पूरे फाइव इयर्स के लिए आएगा, वो बचे हुए जो पुराने प्रेसिडेंट के ईयर्स हैं वो कंप्लीट नहीं करेगा। अनलाइक यूएसए, यूएसए में क्या होता है, अगर बाइडन जी किसी कारणवश चल बसते हैं तो जो कमला हैरिस हैं, जो कमला हैरिस हैं वो बाइडन का बचा हुआ टर्म जो है वो पूरा करेंगी। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है, इंडिया में अगर कोई डेथ वगैरह हो जाती है, रिमूवल हो जाता है, रेजिग्नेशन हो जाता है, तो जो न्यू प्रेसिडेंट आएगा, न्यू प्रेसिडेंट आएगा तो वो पूरे अपने पाँच साल जो है वो कंप्लीट करेगा। अब ऐसा भी हो सकता है कि कभी कभार क्या होता है कि जो इलेक्शंस होती हैं वो डिले हो जाती हैं, ठीक है, किसी कारणवश इलेक्शन नहीं करवा पाता है, ठीक है, कोई नेशनल इमरजेंसी की सिचुएशन चल रही है, तो इस कारणवश क्या होता है कि election commission of India election नहीं करवा पाता है प्रेसिडेंट की, तो यहाँ पे जो पुराना प्रेसिडेंट होगा, ठीक है, न्यू प्रेसिडेंट जो है वो नहीं आ पाता है, तो पुराना प्रेसिडेंट जो है वो होल्ड करेगा ऑफिस को तब तक जब तक नया प्रेसिडेंट नहीं आ जाता। तो अगर उसकी डेथ वगैरह हो जाती है, रिमूवल हो जाता है, तो वाइस president of india जो है वो उनका ऑफिस संभालते हैं। अगर वाइस president of india का भी ऑफिस खाली है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया संभालते हैं। और अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का ऑफिस भी खाली है तो सीनियर मोस्ट जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जो है वो प्रेसिडेंट का किरदार निभाएंगे। मतलब अगर प्रेसिडेंट जो है वो रिमूव हो जाता है, रिमूवल हो जाता है, डेथ हो जाती है उनकी, ठीक है, रिजाइन दे देते हैं, तो क्या होगा, इलेक्शन तो होगी, इलेक्शन तो तब से होगी, ठीक है, आने वाले छः महीने के अंदर अंदर क्या होगी, इलेक्शन करवा दी जाएगी। लेकिन क्या होगा कि तब तक वाइस president of india जो है वो ऑफिस में जाएंगे। अगर इनका ऑफिस भी खाली है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो ऑफिस जो है वो संभालेंगे। अगर इनको ऑफिस भी वेकेंट है तो सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो है वो ऑफिस संभालेंगे। ऐसा तो होगा नहीं कि ये सारे नहीं है, ठीक है ना, ऐसा कभी होगा ही नहीं। तो कोई ना कोई जो है वो प्रेजेंट होगा, क्या करने के लिए, प्रेसिडेंट का जो ऑफिस है उसको संभालने के लिए। तो what is a procedure for the impeachment of the president. देखो इंपीचमेंट अभी तक प्रेसिडेंट की इंडिया में नहीं हुई है, ठीक है, अभी तक इंपीचमेंट प्रेसिडेंट की अभी तक नहीं हुई है। तो प्रोसीजर जो है वो आपको जानना बिल्कुल ज़रूरी है। तो इम्पीचमेंट जब भी प्रेसिडेंट की होगी वो सिर्फ एक ही कंडीशन पे होगी, अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करते हैं, ठीक है, वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन होगा। अब वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। जो violation of the constitution term है ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है कि प्रेसिडेंट क्या करेंगे तो हमारा वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन होगा। ये क्या करता है कि ये पार्लियामेंट देखती है या अपोजिशन देखती है कि प्रेसिडेंट ने क्या किया है, ठीक है, प्रेसिडेंट ने क्या किया है जिसकी वजह से वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हुआ है। तो ये डिसाइड करेगी, अपोजिशन डिसाइड करेगी कि वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हुआ है, तो उसकी उसके बेस पे क्या होगा, इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट हो जाएगी।
तो इम्पीचमेंट के दौरान प्रेसिडेंट के पास राइट होता है कि वो अपेयर हो, ठीक है, वो हाउसेस के सामने अपेयर हो और अपना जो है अपना पक्ष रखे। और इवन प्रेसिडेंट को अटॉर्नी भी दिया जाता है, उसकी चॉइस का जो है उसकी चॉइस का वकील भी दिया जाता है, ये ये लो वकील अपने आप को डिफेंड करने के लिए, ठीक है। और कोई पेनल्टी नहीं होती है, बस अगर उसने क्या किया, वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किया तो उसको क्या किया, इम्पीच किया जाएगा। देखो जो इम्पीचमेंट का मोशन है वो दो हाउसेस में से, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा, दोनों हाउसेस में से किसी भी हाउसेस, किसी भी हाउस में वो पेश हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको वन बाई फोर्थ मेंबर की जो है वो सपोर्ट चाहिए उस नॉमिनेशन पेपर को आगे भेजने के लिए। अगर एक हाउस में ये नॉमिनेशन पेपर जो है ये यहाँ पे पास हो जाता है तो इसको दूसरे हाउस में भेजा जाता है, ठीक है। जो दूसरा हाउस है वो एज ए जुडिशियल बॉडी जो है वो वर्क करता है, वो इन्वेस्टिगेट करता है केस, ठीक है, कि क्यों इम्पीच किया, किया जा रहा है। ये जो पहला हाउस है ये लेजिस्लेटिव बॉडी का काम करता है, ठीक है। तो ये दो हाउसेस हैं। अगर लोकसभा में, अगर लोकसभा में मोशन जो है, इम्पीचमेंट मोशन जो है वो इंट्रोड्यूस हुआ होता तो लोकसभा जो है वो कैसे होती, वो क्या मतलब वो कैसे अपेयर होती, वो एक लेजिस्लेटिव बॉडी अपेयर होती, <coughs> वो एक लेजिस्लेटिव बॉडी अपेयर होती in the impeachment of the president. और जो राज्यसभा है वो एक जुडिशियल बॉडी अपेयर होती, ठीक है, एक जुडिशियल बॉडी अपेयर होती in the impeachment of the president. ये इन्वेस्टिगेट करती case impeachment of the president. अगर राज्यसभा में इंट्रोड्यूस हुआ है तो लोकसभा क्या करेगी, लोकसभा क्या करेगी, वो इन्वेस्टिगेट करेगी केस को, इसके केस को, प्रेसिडेंट के केस को, और प्रेसिडेंट को पूरा मौका दिया जाएगा अपने आप को डिफेंड करने के लिए। और दूसरे हाउस को, जुडिशियल हाउस को, जुडिशियल बॉडी को क्या करने के लिए, कन्विंस करने के लिए। अगर कन्विंस कर भी देता है वो, फिर भी इनका मन है, दूसरे हाउस का मन है कि वो उसको इम्पीच करे ना करे, ठीक है। तो ये जो इम्पीचमेंट है ये स्पेशल मेजोरिटी से पास होनी चाहिए, ठीक है। ये जो इम्पीचमेंट है ये स्पेशल मेजोरिटी से पास होनी चाहिए, और अगर स्पेशल मेजोरिटी से पास हो जाती है तो प्रेसिडेंट विल बी इम्पीच्ड, तो प्रेसिडेंट क्या हो जाएगा, इम्पीच हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ प्रोसेस है। Impeachment resolution can be inserted in any house of the parliament. आपको बता दिया जो इम्पीचमेंट है वो किसी भी हाउस ऑफ द पार्लियामेंट में क्या हो सकती है, इंट्रोड्यूस हो सकती है। Impeachment resolution can be initiated in any house of the parliament. Impeachment resolution जो है वो किसी भी हाउस ऑफ द पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस हो सकता है। वो लोकसभा में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है, राज्यसभा में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है। जो पहला हाउस होगा जिसमें इंट्रोड्यूस होगा उसको हम लेजिस्लेटिव बॉडी बोलेंगे, और जो दूसरा हाउस होगा वो उस मैटर को इन्वेस्टिगेट करेगा और उसको हम जुडिशियल बॉडी कहेंगे, ठीक है। तो जुडिशियल बॉडी के सामने प्रेसिडेंट को पूरा राइट होगा कि वो अपने क्या करे, वो क्या करे, वो अपने केस को डिफेंड करे और कन्विंस करे दूसरे हाउस को। अगर वो कन्विंस करने में सफल भी हो जाता है तब भी दूसरे हाउस के पास पूरा राइट है कि वो उसको इम्पीच करे, ठीक है। Resolution initiated must be signed by the one fourth of the candidate of the initiating house within 14 day notice to the given to the president.
तो जो रेजोल्यूशन है वो one by fourth of the candidate जो है एमपी हैं, जिस हाउस में इनिशिएट हो रहा है रेजोल्यूशन वो उसको साइन करेंगे, ठीक है, फिर जो मोशन होगा वो आगे जाएगा। लेकिन इसके अंतर्गत आपको क्या करना है, चौदह डे का एडवांस नोटिस भी प्रेसिडेंट को देना है, ठीक है, कि हम आपको इम्पीच करने जा रहे हैं। अब जिसको इम्पीच करने जा रहे हैं उसको भी तो पता होना चाहिए कि भाई मेरी इम्पीचमेंट है, मैं भी कुछ तैयारी करूँ, ठीक है ना, मैं भी कुछ अपने जो डिफेंड करने के लिए, अपने के लिए, अपने डिफेंड, अपने आप को डिफेंड करने के लिए देखूँ, ठीक है, उसको भी पता होना चाहिए। तो चौदह दिन का एडवांस नोटिस उसको दिया जाता है प्रेसिडेंट को, और वन बाई फोर्थ जो है मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट उसको साइन करेंगे उस रेजोल्यूशन को इंसर्ट करने के लिए। Impeachment resolution is passed by two by third majority of the total membership of that house, ठीक है, स्पेशल मेजोरिटी से उसको पास कर दिया जाता है और दूसरे हाउस को सेंड कर दिया जाता है जो कि इन्वेस्टिगेट करता है charges. If the other house also sustain the charges, other जो हाउस है, इन्वेस्टिगेटिंग हाउस है, अगर वो चार्जेस को सस्टेन करता है और पास कर देता है इंपीचमेंट को टू बाई थ्री से, स्पेशल मेजोरिटी से पास कर देता है अगर इंपीचमेंट को, then the president will stands to be impeached, ठीक है, प्रेसिडेंट जो है वो इम्पीच हो जाए। तो ये था प्रेसिडेंट की impeachment. This is all about today's lecture, ठीक है। इसके बाद एक दो लेक्चर और आएगा प्रेसिडेंट पे, उसकी पावर्स हम डिस्कस करेंगे, एग्जीक्यूटिव पावर्स, लेजिस्लेटिव पावर्स, ठीक है, आर्बिट्रेरी पावर्स उसकी, ठीक है, वीटो जो है वो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो दो तीन लेक्चर हो सकता है और आ जाए। तो thank you so much and God bless you all.